सोचने से कहां मिलते हैं तमन्नाओं के शहर, मंजिल पाने के लिए घर से निकलना भी पड़ता है। और चूंकि आप लोग डिसाइड कर चुके हो मां भारती की सेवा करने का, आपने तय कर लिया है एनडीए सीडीएस निकालने का, तो एनडीए सीडीएस में वोकेबुलरी का जो रोल है किसी से छुपा हुआ नहीं है। और चूंकि बड़ा रोल है तो इस बड़े रोल में मैं आपके साथ हूं। इस सीरीज में टोटल 20 वीडियोस आ रहे हैं। इन 20 वीडियोस में से ऑलरेडी 3 वीडियोस आ चुके हैं, आज फोर्थ वीडियो है। टोटल 20 वीडियोस देखने के बाद में आपका वोकैब पूरी तरह से कवर हो जाएगा। और वहीं से जब ये 20 वीडियोस आप लगाने के बाद फिर पीवाईक्यूज लगाओगे, आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस इसी सीरीज में से मिलेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला वर्ड आपको दिख रहा है कंसीड। तो बच्चों आपने एक वर्ड तो खूब सुना है एग्री, या फिर एक कह सकते हैं एक्सेप्ट करना। तो बच्चों एक्सेप्ट का मतलब स्वीकार होता है। तो आपने एक्सेप्ट जब कर लिया बेटा, तो एक्सेप्ट यानी कि स्वीकार, तो कंसीड का मतलब भी क्या होता है, स्वीकार करना। तो कंसीड मीन स्वीकार कर लेना। उसका सिनोनिम क्या क्या हो सकता है? सबसे पहले एसेंट, एसेंट मीन सहमति। परमिट, परमिट मतलब भी आप किसी को अलाउ कर रहे हो। सैंक्शन मतलब भी अनुमति देना। और यील्ड का मतलब होता है हाँ भर देना, या फिर एक तरह से सरेंडर कर देना, दूसरे की इच्छा के अनुसार आपने कार्य करना तय कर लिया है। तो कंसीड के ये चारों सिनोनिम्स हो गए, assent, agree, accept, yield, permit और सैंक्शन। अब एंटोनियम क्या हो सकते हैं? तो कंसीड मतलब स्वीकार करना था, तो एंटोनियम क्या होगा बेटा, डिनायल करना। तो डिनायल हो गया। डिनायल के बाद में रिजेक्ट करना बच्चों, रिजेक्ट के साथ साथ आप रिफ्यूज भी कह सकते हो, रिफ्यूज इसका सिनोनिम हो जाएगा। डिसेंट, देखो एसेंट मतलब हाँ, डिसेंट मतलब ना, और ये ना के बाद में एक और अच्छा वर्ड है बच्चों, डिसअलाउ। तो आपने पहले देखा था अलाउ मीन्स परमिट करना और डिसअलाउ मीन्स मना कर देना। तो देखो कितने अच्छे से फर्स्ट वर्ड क्लियर हो गया आपका। फर्स्ट वर्ड क्या था, कंसीड। कंसीड यानी कि स्वीकार, और स्वीकार का अपोजिट इनकार। तो ऐसा प्यार और मोहब्बत में होता है जनरली, कभी हाँ कभी ना। चलिए अगला वर्ड देखिए बेटा, कंप्राइज। कंप्राइज का मतलब होता है बेटा समावेश होना, कि कोई भी मटेरियल है वो किस किस चीज से मिलकर के बना है। जैसे कि एनडीए का जो एग्जामिनेशन है, it comprises of two papers, mathematics and GAT. तो कंप्राइज का मतलब क्या है, मिलकर बना होना, समावेश होना। तो उस कंप्राइज मतलब हो जाएगा बेटा इंक्लूड, इंक्लूड के साथ साथ कंटेन, कंसिस्ट और कंपोज, कि इट कंटेन्स। कई बार आप डिब्बा बंद जब भोजन लेते हो, उस डिब्बे के ऊपर लिखा होता है इट कंटेन्स, कंप्राइजेस ऑफ, यानी कि इसके अंदर क्या क्या है, इसके कंटेंट में क्या क्या मिला हुआ है। अपोजिट क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, अपोजिट हो जाएगा रिजेक्ट करना, लेक करना, लेक मतलब कमी, एक तरह से डेफिशिएंट, डेफिशिएंट आप इसको कह सकते हैं। एक्सक्लूड यानी किसी चीज को छोड़ देना। एक्सेप्ट का मतलब होता है बच्चों को छोड़कर। एक्सेप्ट मतलब क्या होता है? को छोड़कर। तो एक वर्ड होता है एक्सेप्ट और एक होता है बिसाइड्स। तो बिसाइड्स का मतलब होता है के अलावा, और एक्सेप्ट का मतलब क्या होता है? को छोड़कर। जैसे कि, कि कल के जो, आ, इमोशंस थे मैच में वो धोनी के साथ थे, है ना, धोनी को छोड़कर लोग कुछ नहीं कह, चाह रहे थे, तो एक्सेप्ट धोनी यानी धोनी को छोड़कर किसी को ना चाहना। और बिसाइड्स, बिसाइड्स आपका जो हीरो है हार्दिक पंड्या, कि धोनी के भी फैंस थे और धोनी के फैंस थे किसके साथ साथ? पंड्या के फैंस के साथ साथ। तो पंड्या के लिए आप क्या कह सकते हो कि there were many fans of Dhoni besides Hardik Pandya, Hardik Pandya के अलावा। चलो तो अब आगे बढ़ते हैं। कंप्राइज यहाँ पर हो गया बच्चों, इसके बाद में नेक्स्ट वर्ड है इट इज कंपेशन। कंपेशन का मतलब होता है दया या फिर करुणा। एक वर्ड हम हमेशा से याद रखते आ रहे हैं बच्चों, सेम्पैथी। सेम्पैथी, इस सेम्पैथी को बेटा हम लोग काइंडनेस भी कह सकते हैं। काइंडनेस का मतलब होता है दयालुता, कि आपके अंदर कितना कंपेशन है, यही आपके भविष्य को भी तय करता है, क्योंकि दया ही जीवन का सबसे बड़ा परम आनंद का कार्य है। तो आप देखिए कंपेशन, कंपेशन मीन्स करुणा। इस करुणा को आप क्या कह सकते हैं बच्चा? काइंडनेस, सिंपैथी, क्लीमेंसी इसको बोलेंगे। क्या बोलेंगे बेटा? क्लीमेंसी। और क्लीमेंसी के बाद में कमिसरेशन भी आप इसको कह सकते हो। तो सबसे सिंपल तो यही है कि आपने कहा कि कंपेशन मीन्स क्या, तो कंपेशन मीन्स आपने कह दिया सिंपैथी, सिंपैथी के साथ में काइंडनेस, क्लीमेंसी भी आप उसको कह सकते हो और उसको कमिसरेशन भी कह सकते हो। अब इसका अपोजिट देखो बेटा, अपोजिट है क्रुएल्टी। क्रुएल्टी का मतलब होता है एकदम से ब्रूटेलिटी, एक तरह से आप कह रहे हो अनकाइंडनेस, अनकाइंडनेस बेटा। दूसरा है बेटा बारबेरिटी, परसिक्यूशन। आपने एक वर्ड सुना है बच्चों, मोलेस्टेशन। मोलेस्ट करना किसी को, हरासमेंट करना, उसका ह्यूमिलिएशन करना, उसको जबरदस्ती परेशान करना। तो ये एपैथी का मतलब क्या होता है? एपैथी का मतलब होता है अनफीलिंग, जिसके पास में कोई फीलिंग ही नहीं है, ना तो पॉजिटिव है ना नेगेटिव है, ये बीच में है। बीच की फीलिंग वाले को हम क्या कहते हैं बेटा? एपैथी। अगर पॉजिटिव फीलिंग होती है तो सिंपैथी कहते हैं, अगर नेगेटिव फीलिंग होती है तो एंटीपैथी कहते हैं, और बीच वाला फीलिंग है तो उसको क्या कहेंगे आप लोग समझ गए, बीच वाले फीलिंग को एपैथी कहेंगे। तो तीनों वर्ड आपके क्लियर हो गए। आ जाइए वर्ड नंबर फोर पर। ये कितना सुंदर सुहाना वर्ड है बेटा, कॉन्कर। तो कॉन्कर का मतलब क्या होता है बच्चों? कॉन्कर मतलब एक तरह से सहमत हो जाना, एक तरह से अप्रूवल दे देना, अप्रूवल दे देना बेटा, ठीक है। तो ये कह रहा है अप्रूव करना, कॉन्कर मतलब सहमत होना, अप्रूव करना। पहला वर्ड आया था ना एसिड, एसिड मतलब भी क्या था? सहमति। कॉन्कर मतलब भी क्या? सहमति। तो इसके synonyms क्या क्या हो सकते हैं? एक तो अप्रूव करना, दूसरा क्या बेटा एग्री, तीसरा क्या बेटा कंसेंट, और इंडोर्स कर लेना। इंडोर्स का मतलब होता है बेटा एडॉप्ट कर लेना, एडॉप्ट कर लेना मतलब अपना लेना, है ना, अपना बना ले पिया, अपना बना ले पिया, गाना सुना है ना आपने, तो वही है। इसको आप क्या बोलोगे, इंडोर्स कर लेना, एडॉप्ट कर लेना, अपना लेना, ठीक है। अपोजिट क्या होगा बेटा, डिफर। डिफर का मीनिंग क्या होता है बच्चा, भिन्न। इसको आप वेरियस भी कह सकते हैं, आप इसको डिसएग्री भी कह सकते हैं, असहमत। डिसेंट देखो वहां पर आया था एसेंट, एसेंट मीन्स सहमत, ये आ गया डिसेंट, डिसेंट मीन्स असहमत, ठीक है। और अपोज करना यानी कि काउंटर करना, किसी का विरोध करना, काउंटर करना, किसी को विरोध करना। ये जो सीरीज है ना बच्चा, अब जब इस सीरीज के वीडियोस देख लोगे उसके बाद में पीवाईक्यूज लगाओगे ना, पीवाईक्यूज आपके लिए लेफ्ट हैंड का खेल हो जाएगा और राइट हैंड से सॉल्व करोगे। <laughs> यस, चलने देना बस खाली मजेदारी के साथ। मैं सिर्फ ये चाहता हूं कि मेरे वीडियोस देखने वाले हर बच्चे का एनडीए सीडीएस का रिटन एग्जामिनेशन क्वालिफाई हो और उसके बाद में वो रिकमेंड होकर के मां भारती की सेवा करे अफसर के रूप में। साथियों, एसएसबी इंटरव्यू का अपना जो कैंप है वो नाइन्थ जून से स्टार्ट हो रहा है और उस कैंप में तीनों एसएसआर्स वहां रहेंगे और ये फाइव डेज का पूरा कैंप होगा जिसमें डेफिनेटली बच्चा वही फीलिंग लेगा जो एसएसबी इंटरव्यूज के दौरान उसको होती है। आइए अगले वर्ड को डिस्कस करते हैं। कह रहा है कोमोडियस। बच्चों कोमोडियस एक तो होता है बच्चों कंफर्टेबल, कंफर्टेबल यानी कि सुविधाजनक, बिल्कुल आरामदायक। कोमोडियस का मतलब भी क्या होता है, कोमोडियस इज ऑल्सो सुविधाजनक, कि आपकी सुविधा के हिसाब से कोमोडियस है। तो कोमोडियस को क्या बोलोगे बेटा, कन्वीनियंट। कन्वीनियंट, आप किसी से मिलने जाते हो उनसे पूछते हो सर आपका कन्वीनियंट टाइम बता दीजिए, तो कन्वीनियंट का मतलब क्या होता है, कंफर्टेबल टाइम, सुविधाजनक टाइम, जिस टाइम जो टाइम आपको सूट करता है। रूमी का मतलब क्या होता है, जहां स्पेस हो बेटा, थोड़ी सी जगह हो, रूमी, या फिर आप इसको कंफर्टेबल कह सकते हैं। इसका अपोजिट क्या हो जाएगा कि कोमोडियस का कन्वीनियंट कह रहे थे तो कन्वीनियंट का अपोजिट क्या हो जाएगा, इनकन्वीनियंट। तो ये हो जाएगा बेटा इनकन्वीनियंट, अनसूटेबल, अनकंफर्टेबल और कन्फाइंड। कन्फाइंड का मतलब क्या होता है ना बेटा, घिरा हुआ, चारों तरफ से घिरा हुआ व्यक्ति है, कन्फाइंड है। पुलिस कई बार किसी को कन्फाइंड कर लेती है, इसका मतलब उसको डिटेन कर लेती है, उसको उसको जकड़ लेती है, गिरफ्त में ले लेती है। तो वर्ड नंबर थर्टी भी अपना हो गया। अब अगला देखो बेटा, कोलिजन का मतलब क्या होता है। कोलिजन का मतलब क्या होता है, कोलिजन मतलब होता है टक्कर। यूपी पुलिस की खूब टक्कर होती है, किससे होती है, गुंडे बदमाशों से होती है। कई बार तो वहां जीप चलते चलते अपने आप पलट भी जाती है, कोलिजन का टाइम भी नहीं मिलता है। तो कोलिजन मतलब होता है भिड़ंत, टक्कर। अब इस भिड़ंत को क्या बोलोगे बेटा, इस भिड़ंत को ऐसे तो आप कह सकते हो फेस करना किसी चीज को, फेस यानी कि आमना सामना। और अच्छे वर्ड्स क्या है बेटा, कॉन्फ्लिक्ट है कि इंडिया पाकिस्तान के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होता रहता है, टक्कर चलती रहती है इंडिया पाकिस्तान के बीच में। अगला देखो एनकाउंटर। एनकाउंटर मतलब भी सामना करना, क्लेश मतलब भी विवाद हो जाना, डिसेंटिंग, डिसेंटिंग मतलब भी देखो एसेंट था, एसेंट से एसेंटिंग बनता था, एसेंटिंग का मतलब सहमति होता था।
डिसेंटिंग का मतलब हो जाता है असहमति। चलो तो इसका अपोजिट क्या होगा बेटा? देखो अपोजिट हो जाएगा एग्रीमेंट, कि आपने कोलिजन मतलब टक्कर, टक्कर मतलब आप फेस टू फेस हो रहे थे, एक दूसरे को अपोज कर रहे थे, अपोज ना करते हुए आप दूसरे एक दूसरे के साथ में क्या हो गए, एग्री हो गए, सहमत हो गए। आप हार्मोनी में चल रहे हैं। हार्मोनी का मतलब होता है, हार्मोनी मतलब होता है ब्रदरहुड की फीलिंग जो होती है, जिसमें आप एक दूसरे के भाई बंधु की तरह आगे बढ़ रहे हो, तो इसको हार्मोनी कहते हैं। इसको कॉम्पिटेबल कहते हैं। कॉम्पिटेबल यानी कि जो अपने आप वहाँ सेट हो जाए। जैसे हम इंसान हैं, कहीं भी जाते हैं, एक दूसरे के साथ अपने आप को सेट कर लेते हैं, हम कॉम्पिटेबल हो जाते हैं, ठीक है बच्चा। और इसको यूनियन भी कहते हैं। यूनियन मतलब आपकी एकजुटता। प्यारे बच्चों, ये जो मैं सीरीज पढ़ा रहा हूँ, इसमें सैटरडे को आपकी दो ढाई घंटे की क्लास रहेगी। पूरे वीक में जो वर्ड्स मैंने कराए हैं, सारे वर्ड्स अच्छे से याद करके रखना। सैटरडे के दिन हम लोग मैराथन क्लास लेंगे। इन्हीं वर्ड्स के मैं एमसीक्यूज लेकर के आऊँगा और उन एमसीक्यूज को आपको सॉल्व करना है ताकि आपके सारी पूरी जो क्लास हफ्ते भर में आपने पढ़ाई की है वो दमदार तरीके से रिवाइज हो जाए। तो सैटरडे को आठ बजे आना ना भूलें। चलो अगली क्लास देखो बेटा, थर्टी वन के बाद अगला वर्ड थर्टी टू, ये कह रहा है चेरिश। चेरिश करना कि हम अपने जो चाइल्डहुड है, हम अपने चाइल्डहुड की यादों को क्या रखते हैं, हम अपने चाइल्डहुड की यादों को चेरिश करके रखते हैं, संजो कर रखते हैं। ऐसा कहते हैं ना, गाना है, दिल में तुझे बिठा के कर लूँगी बंद आँखें, है ना, पूजा करूँगी तेरी, होके रहूँगी तेरी। तो चेरिश करना मतलब संजो के रखना। तो संजो के रखना। और एक और वर्ड आप पढ़ते हो नोरिश करना। नोरिश करने का मतलब होता है किसी का पालन पोषण करना, अच्छी चीजों को आगे बढ़ाना। तो बच्चों चेरिश के लिए सबसे अच्छा वर्ड आएगा नर्चर। नर्चर के साथ में आएगा फोस्टर। तो फर्स्ट वर्ड है बेटा नर्चर, नर्चर के साथ है बेटा फोस्टर। अब इसको इनकरेज भी कहते हैं। इनकरेज करने का मतलब किसी को आप मोटिवेट कर रहे हो, उसको इंस्पायर कर रहे हो, आप उसको, आपको स्टिमुलेट कर रहे हो, उसको इंड्यूस कर रहे हो, भाई अच्छा काम है करिए, यस। और ट्रेजर भी आप इसको कह सकते हैं। अपोजिट क्या होता है बेटा? अपोजिट हो जाएगा अबंडन। अबंडन मतलब क्या होता है बेटा? त्याग देना, किसी चीज को छोड़ देना, ऐसी चीज छोड़ना जिस पर आपका अधिकार था, आपका ऑनरशिप था। फोरसेक मतलब भी त्याग देना, रिनाउंस मतलब भी त्याग देना, डिस्कार्ड कर देना यानी कि एक तरह से रिजेक्ट कर देना। तो आपने फोरसेक, रिनाउंस, अबंडन ये सारे वर्ड्स पढ़ लिए हैं। आइए अगले वर्ड की तरफ चलते हैं। ये यात्रा हमारी बड़ी सुखद है और ये यात्रा सुखद इसलिए है क्योंकि हम लोग जो है फोर्स से जा रहे हैं, एयरफोर्स, नेवी और आर्मी। फोर्स से, फोर्स से एयरफोर्स, नेवी और आर्मी, है ना। कहाँ जा रहे हैं बेटा? एनडीए जा रहे हैं, ओटीए जा रहे हैं, इंडियन एयरफोर्स एकेडमी जा रहे हैं, ठीक है, इंडियन नेवल एकेडमी जा रहे हैं। तो इन सारी जगह हम लोग जा रहे हैं और अपना परचम फहरा रहे हैं। तो ये परचम आपको फहराना है, तो ये परचम कैसे फहरेगा मेरे लड्डुओं? ये परचम फहरेगा जब आप खूब मेहनत करोगे। चलो अगला वर्ड देखो, चेस्टाइज करना। अब एक वर्ड तो है पनिश करना, कि अगर किसने गड़बड़ किया है ना तो उसको क्या कीजिए, अगर किसी ने गड़बड़ किया है तो उसको पनिश कीजिए। तो पनिश करना यानी कि दंड देना। अब कई बार दंड लठ से ना देकर के शब्दों से दिया जाता है, तो अगर शब्दों से दंड दिया जाता है तो उसको डांटना फटकारना कहते हैं। उसे आप चाइल्ड, चाइल्ड भी कह सकते हो उसको आप स्कॉल्ड भी कह सकते हो, उसको आप रिप्रीमेंड भी कह सकते हो। तो यहाँ देखिए चेस्टाइज बच्चा, चेस्टाइज का क्या मीनिंग है देखो, पनिश करना, एडमोनिश करना, एडमोनिश मतलब भी डांटना फटकारना, स्कॉल्ड करना, रिप्रूव करना। क्या करना बच्चों? रिप्रूव करना। इस रिप्रूव के साथ साथ रिब्यूक भी आ सकता है, रिप्रीमेंड भी आ सकता है, ठीक है। और इसका एंटोनियम क्या होगा बेटा? चेस्टाइज मतलब दंड देना, दंड का अपोजिट क्या होता है? किसी की सराहना करना। तो सराहना मतलब इनकरेज करना, इनकरेज मीन्स क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों? मोटिवेट करना, स्टिमुलेट करना, स्टिमुलेट का हो जाएगा बेटा इंड्यूस करना, कम, कंफर्ट दिलाना किसी को, रिलैक्स फील कराना, और उसी को आप चीयर कर रहे हो। क्या कर रहे हो बेटा? चीयर कर रहे हो। चीयर मतलब उसको हम लोग आईपीएल में नहीं चीयर किया है, अपनी टीम को हम चीयर करते हैं, ठीक है। चलो समझ में आ रहा है सबको, कोई डाउट तो नहीं है? अगर डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में डालो। और क्लास लग रही है, अगर क्लास अच्छी लग रही है तो फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट तो दिख ही नहीं रहे, मुझे पता नहीं कि आपको अच्छी लग भी रही है कि नहीं लग रही। मेरे ख्याल से तो क्लास में मजा आना चाहिए बच्चा, ठीक है। चलो वहां था चेस्टाइज, चेस्टाइज मतलब दंड देना, पनिश करना। अब है chaste, C H A S T, chaste मतलब पवित्र होता है। इस पवित्र को आप होली भी कह सकते हो, इस पवित्र को आप बेटा सेक्रेड भी कह सकते हो। तो चेस्टाइज है ना, सॉरी चेस्ट, चेस्ट मतलब क्या था? होली, होली मतलब पवित्र। तो इस पवित्र को आप क्या बोलोगे? वर्चुअस। वर्चुअस मतलब a person of good characters. Person है कैसे कैरेक्टर्स वाला? अच्छे कैरेक्टर वाला। इसको आप प्योर भी कह सकते हो, इसको ऑनरेबल भी कह सकते हो, ऑनरेबल, ऑनरेबल को आप रेस्पेक्टेबल भी कह सकते हो। और इसका एक और सिनोनिम है बेटा इमेक्यूलेट। क्या है सही बच्चा? इमेक्यूलेट, ठीक है। चलो तो अब आगे बढ़ो। इसका अपोजिट क्या होगा कि ऐसा व्यक्ति जिसकी फाइल खराब है, जो गंदा है, तो उसको आप बोलोगे बेटा डिफाइल। डिफाइल मतलब गंदा। ऐसा व्यक्ति जिसका कैरेक्टर लेस है, इसको आप ब्लैक शीप कहते हो कि सोसाइटी में कई सारे ब्लैक शीप रहते हैं। ब्लैक शीप का मतलब क्या होता है? A person with bad character, ठीक है। इसी को आप लाइसेंटियस कह सकते हो। कई सारे काम ऐसे होते हैं जो आप ऐसे ही नॉर्मली नहीं कर सकते, उसके लिए आपको लाइसेंस लेना पड़ता है, तो लाइसेंटियस उसको कह सकते हो। सुलीड कह सकते हो, लस्टफुल कह सकते हो। लस्टफुल का मतलब होता है बेटा सेक्सुअल डिजायर या जो कामुक इच्छाएं होती है उसको लस्टफुल कहते हैं। तो चेस्ट मतलब पवित्र हो गया, लस्टफुल यानी कि उसका एक तरह से अपवित्र चीजें हो गई, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 35 के लिए। क्वेश्चन नंबर 35 कह रहा है बच्चों सीजेशन मतलब विराम होता है। कई बार कुछ चीजें लंबे समय से चल रही होती है, वो लंबे समय से चल रही चीजों को हम लोग क्या करते हैं, सीज करते हैं, सीजेशन कर देते हैं। तो देखो सीज का मतलब होता है बेटा स्टॉप, स्टॉप मतलब किस चीज को रोक देना। एक वर्ड और आता है बच्चों कर्टेल, कर्टेल का मतलब भी क्या होता है बेटा, रोक देना। तो इस कर्टेल के लिए एक वर्ड आएगा बेटा पाउज, पाउज मतलब भी रोक देना, ठीक है। तो अब यहां पर देखो सीजेशन मतलब किसी चीज को रोक देना, जैसे कि इंटरमिशन। कभी कभी हम टॉकीज में मूवी देखने जाते हैं, हर बार तो जाते नहीं, कभी कभी जाते हैं, तो मूवी के दोनों पार्ट्स के बीच में क्या आता है, इंटरमिशन आता है कि भाई जाइए थोड़ा कुरकुरे चिप्स खा के आ जाइए। तो इंटरमिशन हो जाएगा, पॉज हो जाएगा, डिसकंटिन्यूटी हो जाएगा, और इसको हिंडरेंस भी कह सकते हैं। हिंडरेंस का मतलब रुकावट होता है, इसको आप ऑब्स्टेकल भी कह सकते हो। कंटिन्यूटी मतलब तो लगातार कोई चीज चल रही है उसको कंटिन्यूटी बोलोगे। अपोजिट क्या होगा बेटा? देखो डिसकंटिन्यू का अपोजिट हो जाएगा कंटिन्यूटी। इंटरमिशन यानी रोक दिया था, पाउस मतलब रोक दिया था, पाउस का अपोजिट हो जाएगा बेटा परपेचुएशन। बच्चों एक वर्ड आता है परपेचुअल। परपेचुअल का मतलब होता है बच्चों लॉन्ग लास्टिंग, जो लंबा चले। परपेचुअल मींस क्या है मेरे प्यारे बच्चों? लॉन्ग लास्टिंग, ठीक है। अनसीजिंग यानी कि जिसको रोका ना गया हो, प्रोलोंगेशन यानी कि चीजों को लंबा खींचना, लंबा बढ़ा देना, ठीक है। तो ये वर्ड हमारे सामने था सीजेशन। सीजेशन का मतलब क्या है बच्चों? चीजों को रोक देना, इंटरमिशन कर देना, डिसकंटिन्यू कर देना, पॉज कर देना, कर्टेल कर देना, स्टॉप कर देना। अपोजिट क्या हो जाएगा बेटा? Discontinue, perpetuation, prolongation, long lasting. अगला देखो कितना सुंदर वर्ड है, कैटेस्ट्रॉफी। क्या वर्ड है बच्चा? कैटेस्ट्रॉफी। तो बच्चों कैटेस्ट्रॉफी का मतलब क्या होता है? आपने एक वर्ड तो खूब अच्छे से सुना है, ट्रेजेडी। ट्रेजेडी का मतलब होता है तबाही या फिर त्रासदी, त्रासदी आप इसको कहते हो। तो ये ट्रेजेडी जो है, तबाही जो है, त्रासदी जो है, इसका सिनोनिम क्या होगा बेटा? तो कैटेस्ट्रॉफी का सिनोनिम हो जाएगा बेटा डिजास्टर, कैलेमिटी, मिसफॉर्चून और मिसहैप। फॉर्चून मतलब भाग्य और मिस मतलब दुर्भाग्य, तो फॉर्चून का अपोजिट क्या? मिसफॉर्चून। कैटेस्ट्रॉफी के synonyms क्या क्या हो गए? कैटेस्ट्रॉफी का सिनोनिम नंबर वन क्या हुआ मेरे प्यारे बच्चे? डिजास्टर, कैलेमिटी, मिसफॉर्चून, मिसहैप। अब इसका अपोजिट क्या होगा? तो इसका अपोजिट होगा खुशी भरे पल। तो उस खुशी भरे पल के लिए क्या बोलोगे? प्रॉस्पेरिटी। प्रॉस्पेरिटी मतलब होता है समृद्धि। प्रॉस्पेरिटी मतलब क्या होता है? समृद्धि। ब्लेसिंग्स मतलब आशीर्वाद। रिस्टोरेशन का मतलब होता है कोई चीज खराब स्थिति में चली गई थी, वापस अपने सही स्थिति में आ गई है, और इसी को आप रिसर्जेंस भी कह सकते हो कि वो चीज वापस रिसर्ज हो गई है, पुनः अपनी वास्तविक स्थिति में आ गई है। अगला देखो मेरे प्यारे बच्चे, ये वर्ड क्या कहता है? ये वर्ड आपको जो है ना कहाँ ले जाता है? एनडीए ले जाता है। कई बार आया हुआ है ये वर्ड एनडीए और सीडीएस के एग्जामिनेशंस में। बच्चों अभी एक वर्ड हमने पढ़ा था एबंडन। तो एबंडन का मतलब क्या होता है? किसी चीज को त्याग देना। उस त्याग देने के लिए आपने एक वर्ड लिखा था बेटा फॉरसेक, और फॉरसेक के साथ साथ एक वर्ड लिखा था बेटा रिनाउंस। रिनाउंस लिखा था, ठीक है ना। तो रिनाउंस तो वहां था, रिनाउंस का मतलब क्या था? त्यागना। अब यहां पर आया बेटा डिनाउंस। तो डिनाउंस का मतलब होता है आरोप लगाना। आरोप को आप एक तरह से बोलोगे बेटा चार्ज करना, ब्लेम करना, किसी को आपने इंडिक्ट करना। इंडिक्ट मतलब होता है आरोप लगाना। तो यहां पर देखिए इंडिक्ट हो गया, कंडेम। कंडेम का मतलब क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? निंदा करना। केंश्योर मतलब भी क्या होता है? क्रिटिसाइज करना। और रिप्रीमेंड मतलब एक तरह से किसी को डांटना, फटकारना, उसको चाइड करना। तो डिनाउंस मतलब क्या हुआ मेरे प्यारे बच्चों? डिनाउंस का मतलब हुआ किसी की निंदा करना, किसी को क्रिटिसाइज करना, किसी को आपने केंश्योर कराना, इंडिक्ट कराना। अपोजिट क्या हो जाएगा कि जिसकी निंदा अगर हम नहीं कर रहे हैं तो उसकी हम तारीफ कर रहे हैं। तो जिसकी तारीफ की जाएगी उसको क्या बोलेंगे? उसको हम बोलेंगे बेटा प्रेज। प्रेज मतलब तारीफ। कमेंड, कमेंड मीन्स भी तारीफ। विंडिकेट, बच्चों इस विंडिकेट का मतलब होता है जस्टिफाई करना।
विंडिकेट का मीनिंग क्या है मेरे प्यारे बच्चों? जस्टिफाई करना। और लाउड का मतलब भी क्या होता है? तारीफ करना। तो लाउड को भी क्या बोलोगे बेटा? प्रेस करना, ठीक है। तो डिनाउंस यहां पर हो गया मेरे प्यारे बच्चों। अगले वर्ड पर आओ, देखो ये होता है डिमोलिश। डिमोलिश का मतलब होता है ध्वस्त कर देना। कई बार ऐसा होता है कि आपके जो म्यूनिसिपैलिटी होती है, अगर आपके नगर में कोई गुंडे बदमाश हैं तो नगर निगम अगर वो गुंडे बदमाश जो होते हैं उनके घरों को डिमोलिश कर देती है। तो डिमोलिश का मतलब ध्वस्त कर देना। इसको हम डिस्ट्रॉय भी कह सकते हैं बेटा। क्या कह सकते हैं? डिस्ट्रॉय कह सकते हैं। इसको हम रुइन भी कह सकते हैं, एनिहिलेट भी कह सकते हैं, ठीक है। रुइन मतलब तबाह कर देना, बर्बाद कर देना। कई बार बच्चे अपने माता पिता के सपनों को बर्बाद कर देते हैं, है ना। भेजा पढ़ने लिखने के लिए जाता है और वो ऐश करते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है। डिमोलिश मतलब क्या होता है? तबाही करना। तो इसको आप रुइन बोलेंगे। रुइन मतलब बर्बाद कर देना। डिवास्टेट कर देना, डिवास्टेट मतलब भी एक तरह से झकझोर के रख देना, खात्मा कर देना चीजों का। डिसमेंटल कर देना, जो कोई स्ट्रक्चर खड़ा था उस स्ट्रक्चर को डिसमेंटल कर दिया गया है, उसको रेज कर दिया गया है। इस रेज को आप सावेज भी कह सकते हो। रेज को क्या कह सकते हो बेटा? सावेज, ठीक है। अब इसका अपोजिट क्या होगा? कि आपने किसी चीज को डिमोलिश किया, ध्वस्त किया, तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा बेटा? रिपेयर करना। रिपेयर के लिए एक और वर्ड है बच्चा, मेंड। मेंड मतलब आपने उसको पुरानी स्थिति में लेकर के आना, सुधार करना उसके अंदर। कंस्ट्रक्ट मतलब वापस से पुनर्निर्माण करना, तो इसको आप बिल्ड कह सकते हो, क्रिएट को प्रोड्यूस कह सकते हो मेरे प्यारे बच्चों। और इरेक्ट का मतलब सीधा खड़ा करना, इरेक्ट करना, कि कोई बिल्डिंग थी उसको ध्वस्त किया, ध्वस्त नहीं किया उसको वापस बना दिया। आपने एनिमेशन के थ्रू फॉरवर्ड और बैकवर्ड जाके देखा, ध्वस्त होती हुई दिखी, खड़ी होती हुई दिखी। वो दिल्ली के दो टावर जब गिराए गए थे ना, तो आज तक ने बहुत समय तक क्या किया था, उन्हीं को दिखाया था। <laughs> ठीक है, चलो नेक्स्ट वर्ड पे आओ। 38 के बाद आ गया 39। कितना सुंदर सुंदर वर्ड है, डिल्यूशन। डिल्यूशन का मतलब क्या होता है बच्चों? एक वर्ड होता है बच्चों भ्रम, है ना, कि व्यक्ति को कई बार भ्रम हो जाता है कि दुनिया में मेरे से महान कोई नहीं है, परंतु वो जब दुनिया से चला जाता है फिर भी दुनिया तो चलती रहती है। तो कभी भी व्यक्ति को क्या नहीं होना चाहिए? कभी भी व्यक्ति को डिल्यूशन नहीं होना चाहिए। डिल्यूशन का मतलब क्या है बेटा? भ्रम, है ना। तो इस डिल्यूशन का सिनोनिम्स क्या आ रहा है? इस डिल्यूशन का सिनोनिम्स आ रहा है बेटा डिसेप्शन। डिसेप्शन मतलब भी भ्रम। हेल्यूसिनेशन, हेल्यूसिनेशन मतलब भी भ्रम। इल्यूजन मतलब, इल्यूजन है मतलब भ्रम की स्थिति है, आपको कुछ पता नहीं चल रहा है क्या सही है क्या गलत है। रेगिस्तान में बालू रेत के ऊपर सूरज की गर्मी से जब किरणें विकिरित हो रही है तो वहां आपको ऐसा दिख रहा है कि आपको, आपको वहां मिराज दिख रहा है। क्या दिख रहा है? मिराज। इसको फैलेसी भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं मेरे बच्चा? फैलेसी। अब देखो डिल्यूशन का अपोजिट क्या होगा बेटा? तो भ्रम, भ्रम का अपोजिट क्या होता है? वास्तविकता, तो इसको आप रियलिटी बोलेंगे। सर्टेनिटी बोलेंगे, निश्चितता। वेरासिटी मतलब सच्चाई, फैक्ट मतलब भी तथ्य। तो प्यारे बच्चों यहां देखना ये वर्ड आया है वेरासिटी। वेरासिटी का मतलब होता है बेटा ट्रूथफुलनेस।
ट्रूथफुलनेस। एक होता है बेटा वोरासिटी। वोरासिटी का मतलब होता है ग्रीड, लालच। याद रखना बेटा दोनों को, है ना। वोरासिटी मीन्स क्या होता है? ग्रीड या फिर लालच, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, 39 के बाद 40 पर चलते हैं। 40 क्या कह रहा है? 40 कह रहा है बेटा डेलिशियस। क्या कह रहा है मेरे प्यारे बच्चों? डेलिशियस, स्वादिष्ट। हर आदमी, और इंदौर का तो बच्चा बच्चा क्या है? स्वादिष्ट भोजन का प्रेमी। हमारा गिरिराज भी क्या है? स्वादिष्ट भोजन का प्रेमी है, जिसको क्या बोलेंगे? डेलिशियस फूड खाता है। तो डेलिशियस के लिए एक वर्ड आता है बेटा ल्यूसियस। ल्यूसियस आता है। डेलिशियस के लिए क्या आता है मेरे प्यारे बच्चों? ल्यूसियस, सुस्वादिष्ट भोजन। तो इसको, इस डेलिशियस को ल्यूसियस भी बोलेंगे, इसको पैलेटेबल बोलेंगे। सीडीएस में आया था पिछली बार। पैलेटेबल यानी कि जो मन को भाने वाला, टेस्टफुल यानी कि स्वादिष्ट, एपेटाइजिंग यानी कि जो हमें पेट को सांत्वना दे, एपेटाइजिंग होता है। इसको आप डेंटी भी कह सकते हैं बेटो, और इसको आप डिलेक्टेबल क्या कह सकते हो बच्चों? डिलेक्टेबल कह सकते हो, ठीक है। अपोजिट क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों? जो स्वाद ना दे वो बेस्वाद होता है। तो इस बेस्वाद को क्या बोलोगे प्यारे बच्चों? Distasteful, unsavoury, tolerable, inedible. Inedible means क्या होता है? जिसको खाया ना जा सके, जिसको खाया ना जा सके वो क्या है? इनएडिबल। चलो आगे देखो। और अगर आप लोगों को ये सीरीज अच्छी लगती है मेरे प्यारे बच्चों तो you should support Lakhan sir, you should support Lakhan sir in the comment box, क्योंकि कमेंट बॉक्स में जब तक आपके कमेंट्स नहीं आएँगे मुझे कैसे पता चलेगा कि आप लोग इस सीरीज को देख भी रहे हो या नहीं देख रहे हो, मुझे और आप लोगों के लिए क्या करना है। तो यू शुड डेफिनेटली सपोर्ट। आपका प्यार मोहब्बत बरकरार है, पर उसको जाहिर करना भी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आप लोगों की। चलो आगे देखो बेटा, डेलिबरेट का मतलब क्या होता है? तो बच्चों डेलिबरेट का मतलब होता है जानबूझकर। डेलिबरेट मीन्स क्या होता है? जानबूझकर, यानी कि इंटेंशनल। कई बार हम कहते हैं ना कि उसने, उसने हमला किया, और हमला कैसे किया? जानबूझकर किया। उसने हमला किया और हमला कैसे किया? जानबूझकर, यानी कि डेलिबरेट। और डेलिबरेट मतलब क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? जानबूझकर। अब जानबूझकर मतलब क्या? इंटेंशनल। इंटेंशनल का मतलब क्या? उसका इरादा ही था कि वो हमें परेशान करे। अब दूसरा देखिए बेटा, मेडिटेट। मेडिटेट मतलब विचार करके, कंसिडर मतलब बिल्कुल सोच समझ करके, बिल्कुल आफ्टर प्रॉपर थिंकिंग इसने काम किया है, इसीलिए इसको हम पॉन्डर भी कहते हैं। पॉन्डर ओवर यानी कि इस चीज पे ध्यान घुमाना, नजर घुमाना, ठीक है। अपोजिट क्या हो जाएगा डेलिबरेट का? डेलिबरेट का अपोजिट हो जाएगा बेटा सडन। सडन के साथ साथ रश भी कहते हैं, जल्दबाजी में किया गया काम। वहां, वहां जानबूझकर था, मतलब सोच समझ कर था, यहाँ रश में काम हो गया, अचानक से हो गया, सडन से हो गया। इनडिफरेंट का मतलब है कि केयरलेस था, केयरलेस होने की वजह से इसने काम किया, इसको पता नहीं था कि क्या करना है क्या नहीं करना है। और रैंडम का मतलब होता है बिना सोचे समझे। रैंडम मीन्स क्या होता है? बिना सोचे समझे, ठीक है। तो ये था हमारा word number 41। Now come to the word number 42। ये कह रहा है बेटा डिग्रेडेशन।
क्या कह रहा है मेरे प्यारे बच्चों? डिग्रेडेशन है ना। तो देखो एक तो होता है ग्रेड, ग्रेड मतलब होता है आपका लेवल, ग्रेड मीन्स क्या होता है? लेवल। अब ग्रेड को अप कर दिया तो ये अप हो गया, और ग्रेड को आपने डी कर दिया तो ये नीचे चला गया। तो डिग्रेडेशन का मतलब क्या होता है? गिरावट। आप इसके लिए कह सकते हो इन वेन। क्या कह सकते हो मेरे प्यारे बच्चों? इन वेन, ठीक है। तो देखो डिसग्रेस करना, डिसग्रेस, ग्रेस मतलब एक तरह से सम्मान, डिसग्रेस मतलब असम्मान, ठीक है। डिसऑनर मतलब उसको डिसरेस्पेक्ट किया। आपने ह्यूमिलिएशन किया, ह्यूमिलिएशन मतलब आपने उसका मजाक उड़ाया, ह्यूमिलिएट कर दिया उसको, उसको डी बेस कर दिया, उसका जो भी बेस था, उसका आधार था, उस आधार को निराधार कर दिया है। जो आधार को निराधार कर दे, हाँ जी। चलो अपोजिट क्या होगा? देखो डिग्रेडेशन यानी किसी का गिरावट करना, किसी की इज्जत खराब करना, बेइज्जती करना, ह्यूमिलिएशन करना, डिबेस करना। इसका अपोजिट क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों? इसका अपोजिट होगा एक्सल्टेशन। एक्सल्टेशन का मतलब होता है बेटा तारीफ, है ना, ऐसे गाना है ना, तारीफ करूं क्या उसकी जिसने है तुझे बनाया। अगला देखो प्रेज, प्रेज मतलब भी तारीफ, ट्रायम्फेंट, ट्रायम्फेंट मतलब भी किसी चीज का फलना फूलना, उसका तारीफ होना। ऑनर मतलब भी सम्मान, ऑनर मतलब भी सम्मान, इसको आप होमेज भी कह सकते हो। होमेज यानी कि क्या होता है मेरे प्यारे बेटे बेटियों? होमेज यानी कि रेस्पेक्ट होता है। चलो अगला वर्ड देखो बेटा, defray, D E F R A Y, defray करना। डिफरे करने का मतलब होता है चुकाना, जैसे आप तरह से पे कर देना, ठीक है, कि हम चारों दोस्त आप बाहर खाना जाकर खाने जाते हैं, लंच के लिए जाते हैं, डिनर के लिए जाते हैं, पर हम लोग, हम लोग सब मिलकर डिफरे करते हैं। एक कोई व्यक्ति से डिफरे नहीं कराते, सब मिलकर डिफरे करते हैं। तो डिफरे मीन्स चुकाना, और चुकाने के लिए क्या होगा बेटा? उसको बियर करना, झेलना, उसको स्पेंड करना, पे करना, या फिर उस, उसको मीट करना, उस डिमांड को क्या करना, मीट करना। अपोजिट क्या हो जाएगा कि अगर आप डिफरे नहीं कर रहे हो, चुका नहीं रहे हो, यानी कि आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो, तो एब्जोर, एब्जोर मतलब क्या होता है बेटा? छोड़ना। एब्जोर मीन्स क्या होता है? छोड़ना। कल की क्लास में आपने पढ़ा होगा। रिफ्यूज यानी मना कर देना, डिक्लाइन मतलब गिरावट कर देना, मना कर देना, डिक्लेम कर देना यानी कि उस पर से अपना दावा हटा देना कि भाई ये तो मेरा है ही नहीं। कई बार आपको होटल में जब भोजन पानी कर रहे होते हो, आपको गलत बिल लाके पकड़ा दिया जाता है, आप कहते हो उस बिल को आपने क्या किया, डिक्लेम किया कि नहीं, this bill does not belong to me. Next देखेगा बच्चा, नेक्स्ट कह रहा है बच्चों डीफाइल करना। देखो अभी थोड़ी देर पहले आया था ना पवित्र, पवित्र आया था, होली सेक्रेड, तो वहां पवित्र था, वहीं पर अपोजिट में क्या था, डीफाइल। डीफाइल का मतलब क्या होता है भाई, जो दुर्गुण वाला व्यक्ति अशुद्ध है, तो डीफाइल का अपोजिट क्या हो जाएगा, कंटामिनेशन, कंटामिनेट कर देना। देखो एक कोई प्योर चीज होती है ना, उस प्योर में कोई कुछ घुस जाए। डिफाइल के और भी synonyms हो सकते हैं, जैसे पोल्यूट करना, प्रोफेन करना या फिर डिस्क्रेट कर देना। अपोजिट क्या होगा बच्चा, अपोजिट होगा प्यूरिफाई करना, सेंक्टिटी, सेंक्टिटी मतलब पवित्रता, कि हमारे जो धर्म ग्रंथ है उनकी सेंक्टिटी बनी है, पवित्रता बनी रहे। क्लेंस भी कह सकते हैं, डिसइंफेक्ट भी कह सकते हैं। डिसइंफेक्शन का मतलब होता है जहां इंफेक्शन हो गया है उस इंफेक्शन को आपने समाप्त कर दिया है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड पर, और नेक्स्ट वर्ड आपके सामने है बच्चा नेक्स्ट वर्ड है बच्चों डेफिशिएंट। बच्चों हम लोग कई बार कहते हैं स्कारसिटी है, कमी है, लेक है। यहां पर नया वर्ड है बच्चों डेफिशिएंट। तो डेफिशिएंट का मतलब होता है कोई चीज अपूर्ण है, कोई चीज अपूर्ण है यानी कि उसमें सफिशिएंसी नहीं है। तो देखो सफिशिएंट को क्या कहते हो, एडिक्वेट कहते हो। अगर चीज सफिशिएंट नहीं है तो क्या बोलते हो, इनसफिशिएंट। इनसफिशिएंट को क्या बोलोगे बेटा, इनएडिक्वेट। तो इसको इनएडिक्वेट बोलेंगे, लेकिंग बोलेंगे, वांटिंग बोलेंगे। और इसका एक और सिनोनिम क्या हो जाएगा, स्कैंटी। स्कैंटी मतलब क्या होता है, अल्प, कोई चीज बहुत कम है। अपोजिट क्या हो रहा है बेटा, एम्पल। एम्पल का एक और सिनोनिम क्या होता है बेटा, प्लेंटी। प्लेंटी मतलब क्या होता है बेटा, प्रचुर। अब इस, इसको आप है ना अपूर्ण को मीगर भी कह सकते हो, मीगर मतलब अल्प होता है, ठीक है। एडिक्वेट मतलब सफिशिएंट, सफिशिएंट मतलब adequate. Abundant, A B U N D N T, abundant का मतलब भी होता है प्रचुर। प्रचुर मतलब जितना रिक्वायरमेंट है उतना पूरा का पूरा। चलो अब आगे बढ़ते हैं और मस्त रहते हैं और मस्त यहां रहते हैं। डेफर का मतलब क्या होता है प्यारे बच्चों, ये वाला डिफर हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, हमारे क्वेश्चन पेपर का बड़ा फेवरेट होता है डिफरेंस। तो डिफर मतलब क्या होता है, भिन्न। इस डिफर का मतलब होता है भिन्न, आप इसको वेरियस भी कह सकते हो। अब इसका ये जो डेफर है, इस डेफर का मतलब होता है चीजों को टालना, चीजों को डिले करना। आप है ना प्रोक्रेस्टिनेशन कहते हो ना, प्रोक्रेस्टिनेट, तो प्रोक्रेस्टिनेट मतलब चीजों को डिले कर देना, आगे बढ़ा देना। तो डिले के लिए आ रहा है बच्चों पोस्टपोन, सबसे अच्छा वर्ड है डेफर, यानी कि पोस्टपोन करना, डिले करना, सस्पेंड कर देना या फिर प्रोलॉन्ग करना। प्रोलॉन्ग मतलब लंबा खींचना, इसको लॉन्ग लास्टिंग भी कहते हो। क्या कहते हो बच्चा, लॉन्ग लास्टिंग, ठीक है। अपोजिट क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा डिले जो करना था, डिले को आपने जल्दबाजी किया तो उसको आप हेसन बोल सकते हो। हेसन यानी कि क्या होता है, जल्दबाजी करना। और क्या होता है बच्चों, स्टिमुलेट करना। स्टिमुलेट को आप क्या बोलोगे बेटा, इंड्यूस करना, ठीक है ना। एक्सपीडिएट करना, एक्सपीडिएट का मतलब होता है बेटा स्पीड अप करना। किसी भी चीज की आपने क्या बढ़ा दी है बेटा, चाल बढ़ा दी है। इसको एसेलरेट कर देना, एसेलरेट का मतलब भी होता है बेटा गति बढ़ा देना। तो निश्चित तौर पर ये सारे वर्ड जो हैं हमारे एग्जाम में हमें देखने को मिलेंगे। Word number 46 we have done. Now come to word number 47, default है बच्चों। डिफॉल्ट का मतलब चूक होता है, एक तरह से लैप्स हो गया, लैप्स हो गई मतलब चूक हो गई, स्लिप हो गई माइंड से, कोई बात दिमाग से निकल गई, तो उस डिफॉल्ट को क्या बोलोगे बेटा, फेल्योर बोलोगे, ओमिशन बोलोगे, नेग्लिजियंस बोलोगे। कई बार तो लोग इतना बड़ा नेग्लिजियंस कर देते हैं कि उनको नौकरी से निकालना पड़ता है। एक बार तो हमारी मिसाइल पाकिस्तान चली गई थी, वो कैसे गई थी, वो डिफॉल्ट गई थी, बाय डिफॉल्ट गई थी। तो बाय डिफॉल्ट का अपोजिट क्या होगा बेटा, परफेक्शन। परफेक्शन यानी कि पूर्णता के साथ। अगला है बेटा विजिलेंस। विजिलेंस का मतलब क्या होता है बेटा, अलर्ट। अटेंटिव मतलब क्या होता है बेटा, सावधान, इसको आप केयरफुल कह सकते हो। और ऑब्जर्वेंस यानी कि आपने सब चीजों पर बिल्कुल ध्यान रखा हुआ है। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, चलो आइए आगे बढ़ते हैं। तो डिफॉल्ट के बाद नेक्स्ट है हमारे साथ में नेक्स्ट है बच्चों डेडिकेट। तो डेडिकेट का मतलब क्या होता है? डेडिकेट का मतलब होता है समर्पित करना। डेडिकेट का मतलब क्या होता है बेटा? समर्पित करना, कि ये जो बुक है मेरी डेडिकेट है मेरे स्टूडेंट को, कि मेरे स्टूडेंट पढ़े और सिलेक्शन लेकर के आए। ये जो मेरी वीडियो सीरीज है डेडिकेटेड है एनडीए, सीडीएस और एफकेट के बच्चों को, साथ ही नेवी और एयरफोर्स के बच्चों को। तो डेडिकेट का मतलब क्या है बेटा? समर्पित होना। तो डेडिकेट मतलब क्या बोलेंगे इसको? डेडिकेट मतलब डिवोट करना, कॉन्सिक्रेट कर देना, लॉयल यानी कि फेथफुल हो जाता है। फिर ये सरेंडर थोड़ा दूर जा रहा है, सरेंडर का मतलब कि एक तरह से उनके सामने समर्पण कर देना, ठीक है, तो समर्पित ही एक तरह से हो गया। अब डेडिकेटेड का अपोजिट देखो बेटा, डेडिकेटेड का अपोजिट क्या है? रिफ्यूज कर देना, निगेट कर देना। निगेट का मतलब क्या है बेटा? मना कर देना कि ए हाथ मत लगाना। प्रोहिबिट यानी कि बैन कर देना, और रिजेक्ट मतलब कि अस्वीकार कर देना, ठीक है बच्चों। चलो आगे बढ़ो और मस्त रहो, और मस्त रहने का तरीका है क्वेश्चन नंबर 49। ये कह रहा है बेटा डेसिफर करना। तो आप चीजों को डेसिफर करते हो, डेसिफर का मतलब क्या होता है? डेसिफर का मतलब होता है समझाना। कोई चीज जो है आप उसको समझाना चाह रहे हो, इंटरप्रिटेट कर देना। इंटरप्रिटेशन होता है ना कि आप कैलकुलेशंस को क्या करते हो, इंटरप्रिटेट करते हो। तो डेसिफर यानी कि इंटरप्रिटेट कर देना, इंटरप्रिटेट को आप एक तरह से रिवील कर देना। रिवील का मतलब होता है उजागर कर देना, शो कर देना, डिकोड कर देना। जो कोई चीज उलझी हुई थी अब आपने उसको क्या कर दिया, डिकोड कर दिया। साथ ही आपने उसको ट्रांसक्राइब कर दिया। एक वर्ड होता है बच्चों प्रोस्क्राइब करना। प्रोस्क्राइब का मतलब होता है बेन, ठीक है। यहाँ क्या है, ट्रांसक्राइब। ट्रांसक्राइब यानी कि एक तरह से समझा दिया। तो अगर जो समझ में नहीं आया, गड़बड़ हो गया, तो उस गड़बड़ को क्या बोलोगे बेटा, मिस इंटरप्रिटेट। मिस इंटरप्रिटेट के बाद क्या बोलोगे, डिस्टॉर्ट। डिस्टॉर्ट के बाद क्या बोलोगे, कंफ्यूज। कंफ्यूज के बाद क्या बोलोगे, परवर्ट। तो आपको कंफ्यूज टाइप के बच्चे नहीं चाहिए। और ये लास्ट क्वेश्चन, और इस लास्ट वर्ड को आप देखेंगे बेटा, word number 50, that is deceit, है ना। तो एक पहले आया था बेटो डिसाइटफुल, डिसाइटफुल, इल्यूशन, हेल्यूसिनेशन, भ्रम, छल। अब ये क्या है, डेसिट। डेसिट मतलब भी छल। एक वर्ड और होता है बच्चों गाइल। गाइल मतलब भी छल। तो लोग जो है ना आपको या तो फोर्स से डराने की कोशिश करेंगे या फिर गाइल से, या तो बल से या फिर छल से। तो आप ध्यान रखिएगा डेसिट मतलब होता है छल। इस छल के लिए क्या आ जाएगा बेटा, डिसेप्शन। डिसेप्शन मतलब क्या होता है, धोखा। डिसेप्शन मीन्स क्या होता है बेटा, धोखा। आर्टिफाइस करना मतलब भी छल करना। ट्रिएचरी मतलब भी छल कपट। और डुप्लिसिटी यानी कि आपको नकल करके पागल बना रहा है, डुप्लीकेट कर रहा है, बहरूपिया है, ठीक है। अपोजिट क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों, डेसिट मतलब छल होता है, छल का गाइल हो जाएगा। इसका अपोजिट क्या होगा, वेरासिटी। वेरासिटी मतलब क्या बेटा, ट्रूथफुलनेस। ट्रूथफुलनेस। सिंसियरिटी, सिंसियरिटी मतलब बिल्कुल सिंसियर है बंदा, एकदम से ग्रेवनेस उसके अंदर है, ट्रुथ है बच्चा और ऑनेस्ट है। तो मेरे प्यारे बच्चों इस तरह से हमारी आज की सीरीज के 25 वर्ड्स। अगर आपको एनडीए, सीडीएस, एफकेट या फिर नेवी एयरफोर्स के लिए ऑफलाइन क्लास लेना है, आप हमारे इंदौर सेंटर पर आइए। इंदौर के अलावा हमारा सेंटर कहीं भी नहीं है और we are already dedicated for defence services only. तो यहाँ आकर के आपको बहुत अच्छा महसूस होगा आपकी डिफेंस सर्विसेज के एग्जामिनेशन क्लियर करने में।
Force Defence Academy एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। अगर आपको लगता है यहाँ चलना चाहिए तो वी मोस्ट वेलकम यू. और आपको अगर किसी भी तरह की परेशानी में संपर्क करना है तो आप हमारे इस नंबर nine eight two six zero four nine one five one पर संपर्क कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, ये क्लास कैसी लगी इसको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। हम लोग डेली इसी तरह की नई नई क्लासेस लेकर के आते रहेंगे। आप और हम साथ में मिलकर इस कारवां को आगे बढ़ाते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत, इंकलाब जिंदाबाद, भारत माता की जय।